अब आप क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाएँ। क्वेश्चन नंबर फाइव का फ़र्स्ट पार्ट। अब इस क्वेश्चन को ज़रा गौर से देखें, इसमें देखें क्या पूछा हुआ है। Find the values of m and n so the function is continuous at x equal to three. ये क्वेश्चन देखें बेटे, पिछले क्वेश्चन नंबर थ्री से बिल्कुल डिफरेंट है। इसमें सवाल में वो आप कह, आपको कह रहा है कि एम और एन की वैल्यूज़ फाइंड करें, ठीक है। आपने क्या निकालना है, एम और एन जो फंक्शन में दिया हुआ है इसकी वैल्यूज़ निकालें so that the function is continuous at x equal to three. इसने सवाल में अब खुद आपको दे दिया है कि फंक्शन जो है वो कॉन्टीन्यूस है, जबकि हम पिछले सवालों में क्या देख रहे थे कि फंक्शन कॉन्टीन्यूस है या नहीं। बात समझ आ रही है कि नहीं? पिछले सवालों में हम ये चेक कर रहे थे कि फंक्शन कॉन्टीन्यूस है या नहीं, जबकि इस सवाल में उसने खुद कह दिया है कि function is continuous at x equal to three, कि फंक्शन थ्री पर कॉन्टीन्यूस है। आप सिर्फ एम और एन जो फंक्शन में दिया हुआ है इसकी वैल्यूज़ निकालें, ठीक है। अब हमने इसको कैसे स्टार्ट करना है, इसको हमने स्टार्ट ऐसे करना है कि हम कहते हैं कि ये चीज़ आपको गिवन है कि फंक्शन इज़ कॉन्टीन्यूस, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि इसकी लिमिट जो है वो एग्जिस्ट करती है, लेफ्ट लिमिट राइट लिमिट के बराबर है, है या नहीं है? क्योंकि यही कंडीशन होती है ना कि लेफ्ट लिमिट राइट लिमिट के बराबर है। दूसरी बात, और दूसरी बात ये होती है कि value of function is equal to the limit of the function, ठीक है। ये कंडीशंस आपकी होल्ड करती हैं। अब हम इसको लिखेंगे कि लेफ्ट लिमिट जो है वो आपको दी हुई है three minus f x equal to limit three plus f of x, यानी कि लेफ्ट लिमिट राइट लिमिट के बराबर है। तो लेफ्ट लिमिट की वैल्यू आप पुट कर दें कि x is less than three में आपको फंक्शन दिया हुआ है एम एक्स, और x is greater than three में आपको फंक्शन दिया हुआ है minus two x plus nine. इन दोनों जगह आप इसकी वैल्यूज पुट करें और लिमिट्स पुट करें। लिमिट लिमिटिंग वैल्यू आप जब पुट करेंगे लेफ्ट में तो एम इंटू थ्री हो जाएगा which is equal to minus two into three plus nine. ये आ जाएगा three m is equal to minus six plus nine. Three m is equal to three m, so m equal to one. अब हमने क्या निकाल लिया है, एम वन निकाल लिया है। जो इसमें बात समझने वाली है वो ये है कि हमने उसने सवाल में कहा था कि आप एम और एन निकालें, एम हमने निकाल लिया है, एन हमने फाइंड करना है, ठीक है, और फंक्शन कॉन्टीन्यूस है, तभी मैंने लेफ्ट लिमिट को राइट लिमिट के बराबर रखा था। अब आपने निकालना है कि इसकी एन की वैल्यू निकालनी है, तो limit x approaches to f of x equal to आपको क्या दिया हुआ है जी, थ्री के बराबर। So the function is continuous. Limit x approaches to three f x is equal to किसके बराबर होता है, एफ ऑफ थ्री। तो एफ ऑफ थ्री आपको क्या दिया हुआ है बेटे, वो आपको दिया हुआ है एन, यानी थ्री जो है वो किसके बराबर आ जाएगा, एन के बराबर।
अब इसके बाद इस एक्सरसाइज का आखिरी क्वेश्चन है, question number six, it is very important, ठीक है। ये लॉन्ग में आता होता है क्वेश्चन, और ये पिछले दो भी इंपॉर्टेंट थे, ये भी लॉन्ग में आ जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको फंक्शन दिया हुआ है और इसमें भी आपने यही फाइंड करना है कि क्वेश्चन में लिखा है find the value of k so that the function is continuous at x equal to two. जिस तरह पिछले सवाल में था, इसमें भी यही कहा है कि फंक्शन कॉन्टीन्यूस है, किस पर कॉन्टीन्यूस है, एक्स इक्वल टू टू पे कॉन्टीन्यूस है। और आपने निकालना क्या है, के निकालना है, के आपने फाइंड करना है। अब आपने कॉन्टीन्यूटी नहीं चेक करनी, अब आपने सिर्फ के की वैल्यू निकालनी है। सवाल हल हुआ हुआ एक तरह का। इसका सोल्यूशन आप कैसे फाइंड करेंगे कि आप फंक्शन लिखिए एफ एक्स, ठीक है, limit x approaches to two और आप फंक्शन लिख लें, मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग बाय। अब आप इसका जो न्यूमरेटर में माइनस था तो आप प्लस के साथ इसको मल्टीप्लाई भी कर दें और डिवाइड भी कर दें। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर a minus b into a plus b का फार्मूला लग जाएगा। तो a minus b into a plus b, जब आप into a plus b into a minus b तो ये हो जाएगा a plus a minus b का square, a square minus b square divided by the term जो रिमेनिंग टर्म है। अब आप इसको खोल लें तो ये आपके पास आ जाएगा two x plus five minus x plus seven divided by x minus two into two x plus five plus x plus seven का अंडर रूट। ऊपर जब सॉल्व करेंगे तो बचेगा एक्स माइनस टू जो कि नीचे वाले एक्स माइनस टू से कैंसिल हो जाएगा और आपके पास पीछे बच जाएगा one upon two x plus five plus x plus seven. अब आप बेटे इसमें लिमिट इसकी पुट कर दें, लिमिट पुट करेंगे थ्री तो आपके पास ये बन जाएगा one upon two into three plus five plus under root two plus seven, तो ये one by nine plus one by nine which is equal to one by three plus one by three which is equal to one by six. अब आपने इसकी वैल्यू निकाल ली है वन बाई सिक्स के बराबर, ठीक है। इसकी लिमिट आपने लिमिटिंग वैल्यू निकाल ली है किसके बराबर, वन बाई सिक्स के बराबर। अब हम कहते हैं as a function is continuous, कि फंक्शन जो है वो क्या है, कॉन्टीन्यूस है, तो value of the function is equal to the limit of the function. Value of function आपको क्या दिया हुआ है, किसके बराबर दिया हुआ है, के के बराबर, जबकि लिमिटिंग वैल्यू आपने क्या निकाली है, वन बाई सिक्स, तो फिर के की वैल्यू आपके पास आ जाएगी वन बाई सिक्स। और यहाँ आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। एक्सरसाइज 1.4 कंप्लीट हो गई है। एक्सरसाइज 1.5 हम नहीं करेंगे, वो ग्राफ्स हैं उसको हम छोड़ देंगे, ठीक है बेटे। बाद में उसको मैं देखूंगी, अगर ज़रूरत हुई तो करवा दूंगी, क्योंकि ग्राफ पेपर में नहीं आते होते। चैप्टर 1 जो है वो आपका कंप्लीट हो चुका है। हम इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में नया चैप्टर शुरू करेंगे, जो कि आपका चैप्टर नंबर 2 होगा। यहाँ तक आपका चैप्टर 1 कंप्लीट है। नेक्स्ट लेक्चर में चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट करेंगे। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।